Ambedkar Nagar के जलालपुर थाना क्षेत्र के मोहल्ला पश्चिम तरफ गल्ला मंडी की घटना है, जहां एक महिला की दबंगई से चार बहनें परेशान हो चुकी हैं। मीरा सोनी अपनी दबंगई और चीखने चिल्लाने के आगे पुलिस वालों को कुछ नहीं समझती। महिला होने के कारण पुलिस मामले को समझाने के साथ साथ सम्मान देती है, वही थाने पर ही पुलिस को भी देख लेने की धमकी देती है। महिला के हिसाब से काम नहीं हुआ तो उन पर उन पुलिस वालों पर भी छेड़खानी जैसे गंभीर आरोप लगना तय हो जाता है। महिला की हरकतों की कई ऐसी वीडियो कैमरे में कैद हुई जो कि यह साबित करने की काफ़ी है कि महिला किस हद तक गुजर सकती है, उन चारों बहनों पर किस तरह का जुल्म कर रही है।
हैं, बोलती है आपका कुछ नहीं है। वो अगर हम कोतवाली में जाते हैं तो बोलती है इनका कुछ है ये नहीं है, सब फ्रॉड है। अभी हम गए तहसील दिवस था उसमें गए थे, वहाँ भी हुआ तो कई बार हम गए। एक बार क्षेत्राधिकारी सीओ सर जिन्होंने आदेश भी किया शिवांगी मैडम को कि शिवांगी मैडम इसका देखा जाए, वो लेकिन उसमें कुछ भी समझौता नहीं हुआ। जितने अधिकारी हैं सबके सहानुभूति हमारे साथ है, लेकिन सब सहानुभूति जताते हैं। लोग कहते हैं भैया हम सब जानते हैं, सब आप सही हैं वो हैं, लेकिन वो महिला इतनी दबंग है कि सब अधिकारियों के ऊपर तीन सौ छिहत्तर और बदतमीजी का आरोप लगाती है। इसके पहले एक कोतवाल थे, वो बहुत सम, हमारा समझौता कराने के लिए बुलाए, उनके खिलाफ वो कर, मुकदमा कर दी थी छेड़खानी का। कोतवाल का नाम हमको नहीं याद आ रहा है, मनीष सिंह संग जी थे, तो उनके ऊपर वो लगा दी थी जो है कि हाँ ये हम कोतवाली, ये हमारे कोतवाली में गए तो हमारे साथ छेड़खानी कर रहे हैं।
कहती मेरे आदमी का है।
जितने अभी सर जस्ट की बात है जो है, मेरी मौसी लोग आई थी तो ताला हम लोग चाबी लेके वहाँ गए तो खोलने के लिए, तो वहाँ से फ़ोन आया कि हम लोग रहेंगे मकान में, तो वहाँ यहाँ मौसी जी के घर से फ़ोन आया कि वहाँ डेंगू, इलाहाबाद में डेंगू का इस समय बहुत ज़्यादा प्रकोप चल रहा है, तो वहाँ से फ़ोन आया कि आपके बच्चे को डेंगू हो गया है, आप लोग जल्दी घर चले आइए। तो वहाँ प्रशासन बोली कि पुलिस जो एस ओ साहब और सब बोले राय दिए कि आप लोग जाइए, चाबी यहाँ जमा है, आपका मकान सुरक्षित रहेगा, जब आप डेंगू से आपका परिवार सुरक्षित हो जाएगा, आप ठीक हो जाएंगे तो फिर आप आइएगा। इसके बाद जब अभी हमारे पास अभी दो दिन पहले फ़ोन आया, तीन दिन पहले कि यह कटर मशीन लगा के पूरी दीवार अपनी तरफ से, डबल दीवार थी सर, एक दीवार उसकी थी चार इंची की, उसके बाद हमारी दीवार बनी हुई थी, दोनों दीवार अंदर ही अंदर काट दी, जबकि चाबी प्रशासन के पास रखी थी।
दरवाज़ा का बना लिए।
अब वो हमको सूचना मिली तो हम गए वहाँ पे थाने में बोले, तो थाने में बुलाए उसको, तो बोल रही कि नहीं पहले से हमारा था, सब कुछ हमारा है, इनका कुछ है ये नहीं है।
सब मेरा है।
एसओ साहब बोल, एसओ साहब और सीओ साहब सब लोग कहते हैं कि जो कागज़ है तुम कागज़ खा लोगी, वो कहती नहीं सब टोटल फराड है, वो किसी बात पे नहीं मानने के तैयार होती है सर।
दो सौ रुपये का कागज़ बना के बहनें घूम रही हैं, पचास लाख का मेरा मकान बनवाया है, मेरा आदमी ने बनवाया है।
दो सौ बोलती है कि दो सौ रुपये बहने कागज़, वो मजबूरी कहती है इनका कुछ नहीं है, इनकी माता जी सत्तर साल की हैं, वो ये ऐसा सब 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 बेईमान है, ये हैं वो हैं सर, सब कुछ उन्हीं की जो है।
कुछ भी नहीं है।
जो जिस तरह की वीडियो आई है मेरे पास, इससे तो ये साफ जाहिर होता है कि महिला का आतंक इस तरह है कि महिला ने काफ़ी परेशान कर रखा है, क्योंकि
जी जी महिला
जी मेरे पति के ऊपर इतना आरोप लगाती है, मेरे पति बोलने से पहले ही उनके आगे चढ़ जाती है। औरत होने का इतना गलत फ़ायदा उठाती है। उनकी लड़कियाँ भी कुछ भी मेरे पति बोलते हैं तो इनके ऊपर आरोप छेड़खानी का, बदतमीजी का आरोप लगाती है।
महिला का आतंक तो इतना है सर।
और हम महिला सर, हम दुकान पे कहाँ तक बैठ पाएँगे? मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं सर, हम घरेलू महिला, हम कहाँ तक देख पाएँगे इनका?
पुलिस एक तरफ कहती है कहती है आप आइए, आपका हक है, आप रहिए, लेकिन आखिर रहें कैसे? क्योंकि महिला की दबंगई जो जिस प्रकार की है, महिला मारपीट करती है, ईंट पत्थर फेंकती है। ये छोटे छोटे इनके बच्चे भी हैं। आज ये चार चार बहनें जो हैं ये न्याय के लिए दर दर की दर दर भटक रही हैं। एसपी कार्यालय तक गई हैं, वहाँ पुलिस अधीक्षक ने भी कहा है कि हम आपकी बात को समझ रहे हैं, क्योंकि इन लोगों का ये भी आरोप है कि किसी भाजपा नेता का संरक्षण है जिसके तहत कोई कार्रवाई नहीं की जाती है। जब पुलिस इस पर कोई कार्रवाई करती है तो पुलिस पर भी दबाव बनते हैं। तो क्या कानून कानून की नज़र में कहा जाता है कि राजा और रंक सभी बराबर हैं, तो क्या उस इस तरह की जो हरकत की जा रही है इस महिला के लिए कोई नियम कानून नहीं है? अब दूसरी नंबर की बहन से बात करेंगे। जैसे आप लोग इलाहाबाद में रहती हैं, इलाहाबाद से कब आना होता है, कैसे यहाँ रहती हैं? तब
रात को आठ बजे निकलते हैं, स्टेशन पर रहते हैं, फिर सुबह चार बजे भोर में पकड़ते हैं बस, फिर दस बजे पहुँचते हैं, वहाँ जाते हैं, कुछ नहीं होता और पुलिस वालों बेचारे बहुत समझाते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, दिन का दिन हम थाने पर बैठे रहते हैं और बैठे बैठे शाम को चले जाते हैं। बहन के लड़के को डेंगू हो गया था, अगले बार तो हम लोग फिर चले गए थे वहाँ से।
हमने थाना अध्यक्ष से बात हुई है तो थाना अध्यक्ष ने ये कहा कि मीरा सोनी को कई बार समझाने की कोशिश की है।
समझाया भी किया, चाबी भी सुरक्षित करके रख लिए हैं कि जाइए आप वहाँ अपने बच्चे को देखिए, आइएगा तो देंगे, लेकिन वो कुछ सुनवाई नहीं है। भाजपा के ही गुंडई गर्दई से ऐसा हो रहा है। योगी बाबा के राज में यही होना चाहिए, बहुत सच्चे बनते हैं। इस तरीके से करना चाहिए कि एक औरत को न्याय मिल रहा है, एक औरत को नहीं मिल रहा है, हैं?
इसमें इसमें
मैं भी विधवा हूँ, मैं भी विधवा हूँ, मेरा लड़का भी ख़त्म हो गया इसी आने जाने में, तो इसलिए मुझे न्याय चाहिए, मुझे कुछ चाहिए, मैं अपने घर में मैं भी रहूँ और वो अपने घर में रहे।
हमारा हक हमको चाहिए भाई।
इस जो ये खेतौनी है इसमें सभी चारों बहनों का नाम है, चारों बहनों के इनके पिताजी के नाम ही है, और उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी मीरा सोनी की एक कहा जा सकता है कि एक दबंगई दबंगई सामने आ रही है। जिस तरह की हरकतें उन्होंने की है वो सोशल मीडिया पे एक वीडियो, कई वीडियो भी वायरल हुई है सोशल मीडिया पे कि
हम शिव कुमार की जैसे तीसरे नंबर की लड़की हैं, हैं और हम चार बहनें हैं। हम चार बहनों का हक छीन करके हमारे पड़ोसी ने अंदर से दीवार तोड़ करके कब्जा कर लिया है और हम लोगों को बाहर निकाल दिया है।
किसने वो कब्जा किया है?
मीरा सोनी नाम की औरत है और उस पर किसी बीजेपी उजेपी का साथ ऐसा है कहा जाता, थाना अध्यक्ष लोग भी पीछे रहते हैं और हम लोग ऐसे दर दर भटक रहे हैं। हमारे ही घर से हमको निकाल दिया गया है बाहर और हम लोग बहुत मजबूर और लाचार है। उस औरत का इतना दबदबा है।
तो उसमें हमारी दुकान थी, वो इतना परेशान हम लोग को कर रही, डेली में इतना परेशान कर दी, मतलब वो टॉर्चर करती थी, मेंटली टॉर्चर, ऊपर से पानी गिराना, कचरा फेंकना, यहाँ तक कि वो लैट्रिन भी गिराती थी। क्या बताएँ सर, वो इतना डिस्टर्ब की थी, ईंटा फेंक देना और आके वहीं दुकान में मेरे बैठ जाना, हटो यहाँ से, हटो यहाँ से, लाइट कनेक्शन बार बार काट देना। इतना मेंटली हम लोग को डिस्टर्ब कर दी थी कि हम लोग अपना वहाँ से दुकान एकदम शटर गिरा दिए, बंद कर दिए। बैनामा होने के बावजूद आज हम इतना डर गए कि हम बंद कर दिए वो दुकान।
पुलिस तो कहती है कि आप लोग रहो।
जी, पुलिस कहती है लेकिन सर वो चली जाएगी, अपना वो वो इतना परेशान करती है, चौबीस घंटा पुलिस हमारे साथ नहीं रह सकती है। पुलिस समझा देती है, समझा के चली जाती है और उनकी दो लड़कियाँ हैं, वो आती हैं, इतना ज़्यादा हमसे बदतमीजी करती हैं, इतना अपशब्द बोलती हैं कि हम अपने प, मेरे पति के ऊपर कितना गलत गलत इल्ज़ाम लगा चुकी हैं। हम महिला हैं, हम उतना बोल नहीं सकते, दुकान पे ये बैठते हैं, जाके ऐसे खड़ी हो जाएगी उन, और ये कुछ भी बोलेंगे तो इनके ऊपर गलत आरोप लगाती हैं। सर लगाया गया है सर गलत आरोप।
आपके ऊपर मुकदमा भी हुआ है, छेड़खानी का मुकदमा हो गया, चार सौ बावन का, अपने ही घर में चार सौ बावन का मुकदमा दर्ज करवा दी हो।
बिल्कुल। हमारे ऊपर तीन सौ चौवन का मुजरिम बनाई सर, हमारे ऊपर तीन सौ छिहत्तर का आरोप लगा रही हैं, बच्चे के ऊपर आरोप लगा रही हैं सर। बताइए, हम एक व्यापारी सामाजिक आदमी, हम एक जीएसटी पीआई आदमी हैं और हमको इस तरीके से प्रताड़ित कर रही महिला। बताइए हम क्या करें, अपने छोटे छोटे बच्चे, हम अपना परिवार देखें, उससे आए दिन हम झगड़ा करें। हमको न्याय मिलना चाहिए, हमारा ज़मीन का हिस्सा हमको मिलना चाहिए, हमारा यही आवाज़ है।
मैं
अंदर अंदर जी।
मुकदमा भी की है, खुद मुकदमा भी हम लोगों पे ऊपर की है और न्यायालय का इंतज़ार नहीं कर रही है, न्यायालय का भी इंतज़ार नहीं कर रही है कि
बंटवारे का मुकदमा करके वो बंटवारे का मुकदमा जो
में तो जो भी होता है, जैसे जो सभी का हक है, तब तक आप यथास्थिति नहीं दिए बनाए रखें, आप भी रहिए।
बनाए रखें। आप अपने में रहिए, हम भी अपने में रहें, अपने हक में रहें, आप अपने हक में रहिए। न्यायालय से जब न्याय होगा तो फिर लिया जाएगा।
लेकिन वो गैस कटर से दीवार काट करके अंदर से कब्जा कर लिए, छत में ड्रिल मशीन से होल करके पानी गिराती है और पूरा कब्जा कर लिए सर।
गैस कटर से दरवाज़ा बना करके पूरा पूरा घर पूरा घर कब्जा
स्थानीय लोगों से जब इस बात में पूछा गया तो स्थानीय लोगों ने यही कहा है कि महिला अपने आगे किसी की नहीं सुनती है, क्योंकि महिला बार बार यही कहती है कि हमारा कोई कुछ भी नहीं कर सकता। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि ये ये चारों ये चारों बहनें जो हैं, जो चारों बहनें बहनें हैं, वो जाएँगी कहाँ?
चुनौती देती है।
इन्होंने उत्तर प्रदेश सरकार से न्याय की गुहार लगाई है, योगी आदित्यनाथ से गुहार लगाई है, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य जी से गुहार लगाई है, वहाँ जाके।
दे के आए हैं। केशव केशव प्रसाद मौर्य को चिट्ठी दे के आए हैं, एक एप्लीकेशन डाल के आए हैं बाईस तारीख को अभी, और उन्होंने कहा, आश्वासन दिया है कि आपका काम होगा।
परसों एक चिट्ठी निकल रहा है, बाईस तारीख को दे करके हम आए हैं, लेकिन।
आज माता जी आपकी नहीं आई, बड़ी बहन है वो।
जी ये सबसे बड़ी मेरी माता जी हैं, कुशवंत सोनी नाम है उनका, और मैं उनका पुत्र हूँ जो है, मैं यहाँ रहने वाला अकबरपुर का निवासी हूँ। ये लोग दूर से इलाहाबाद, मेरी मौसी लोग इलाहाबाद में रहती हैं। जब भी ऐसे ही वो अपना एप्लीकेशन निकाला जो है, केवल हमने नाम लिखा महिला सोनी, मीरा सोनी जो है, मीरा सोनी के नाम सुनते जितने अधिकारी थे सर सब वहाँ हंसने लगे, यार कहाँ तुम किससे बच गए, उससे तो अच्छे अच्छे अधिकारी डरते हैं। तो हमने कहा सर तो हम क्या करें, हम छोड़ दें अपना मकान?
हाँ डरते हैं सर।
तो उन्होंने राय दिया नहीं छोड़ो मत जो है, लेकिन से सबको राय दिए यही सब जो है, लेकिन उन्होंने सबने, सब अधिकारी थे, सीओ साहब थे, और हमने तहसीलदार जी के नाम किया था, तो तहसीलदार ने कहा भैया ये क्षेत्राधिकारी सीओ साहब का मैटर है, तो वो हमने काट के क्षेत्राधिकारी जी के नाम लिखा, तो उन्होंने उस पर तुरंत आदेश किया कि शिवांगी उस समय वहाँ महिला दरोगा थी जो है, उन्होंने उनको आदेशित किया कि इस मैटर को देखा जाए।
सेल कर दो।
तो उस समय अमित सिंह कोतवाल जी थे जो है, तो फिर बात आगे गई रह गई जो है, शाम हो गई थी तो बोले नहीं शाम को महिला को हम थाने में नहीं बुला सकते हैं, इसी वजह से बात आई गई रह गई, कुछ हुआ नहीं सर। अभी जस्ट जो है दीवार तोड़ने पे फिर हम वहाँ गए, सूचना दिए जो है, तभी जबकि चाबी प्रशासन के पास है, बाहर से उस ताला बंद है, अंदर अंदर से पूरी डबल दीवार सर जो है, दोनों दीवार जो है ये भी नहीं कि सिंगल दीवार, एक दीवार उसकी उठी थी, एक दीवार हमारी उठी थी, वो दोनों दीवार तोड़ के अंदर पूरी घुस गई है और दबंगई करती है।
अंदर से काट करके रास्ता बना ली।
अब की बार थाने में पूरे थाने के थाने के सामने हमको धमकी दे रही थी कि आके दिखाओ, घुस के दिखाओ कर कम वहाँ हिम्मत है जो है, कौन आती है सबकी नाम लेके, हमारे मौसी के नाम लेके, प्रतिमा का नाम लेके, हमारी मम्मी का नाम लेके कौन आता है दिखाओ जो है।
हाँ। कौन आता है? प्रतिमा आती है, रोमिया आती है, खुशवंतवा आती है, सबको ऐसे ऐसे बुला रहे देखें कौन आता है,
वो सर सबकी सहानुभूति, जितने अधिकारी सबकी सहानुभूति है, सब लोग यही कहते हैं कि भैया हम लोग बुलाते हैं।
कौन क्या कर लेगा। पेपर लेके घूमती रहोगी ऐसे ही, पेपर लेके घूमती रहोगी।
पिछली बार हम लोग गए थे तो उन्होंने सबने यही कहा भैया हम लोग बुलाते हैं लेकिन कोई किसी का फ़ोन आ जाता है, हम लोग मजबूर हो जाते हैं। अब फ़ोन किसका आता है, अब ये लोग खुल के नहीं बताते कि हम लोग जान रहे हैं कि आप सही हैं, वो गलत हैं।
नहीं मालूम है क्या।
हम अक्सर उसको बुलाते हैं तो फ़ोन आ जाता है, कोई जो कोई भाजपा नेता है उसमें,
कोई भाजपा नेता ही है जो जो कोई भाजपा नेता है जो इसके बात कर रहे जलालपुर का ही भाजपा नेता है, वो ऐसा कर रहा है।
जलालपुर का कोई भाजपा नेता है।
तो क्या भाजपा नेताओं को ये ठीका मिल गए हैं कि गलत काम वो करवाएँ?
अब देखिए हम लोग तो बाहर रहते हैं, क्या मालूम ठीक है, बाबा जी जाने, योगी बाबा जाने कि क्या क्या न्याय कर रहे हैं, सबका बिल्डिंग करवा रहे हैं, हम लोग को इस तरीके भटका रहे हैं।
अन्याय करवा रहे हैं।
अब वहाँ बाबा जी को भी गुजारिश है कि हम लोग को न्याय मिले।
हम लोग अपने गली के क्षेत्र में जाते हैं तो मारती ही कैसे? बस।
जलालपुर में पता नहीं कितने लोग ऐसे ही ठग विद्या कर रहे हैं इस तरीके से, समझ लीजिए।
बस इस तरह इनके आड़ में सब लोग करेंगे, इसका साहस बढ़ेगा और लोगों को ये करेगी,
और ये ये महिला क्या करे, आज हमारा ली है,
हम जलालपुर के
प्रयास करवाएगी।
अपने जेठ का ली है और कल दूसरे का लेगी ये,
जो
ये प्रयत्न करेगी।
इतनी बड़ी दबंगई कर रही है, ये कर रही है।
यहाँ तक हमने इतना प्रयास किया जो है, जलालपुर के जो मानिंद लोग हैं, जो वहाँ के जाने माने जो चेहरे हैं जो है, उन लोगों के पास भी हमने गया कि हमने क्या भाई मीटिंग बटोर दिया जाए, जो पंचायत बटोर दिया जाए, जो है न्याय कर दिया जाए, अगर ये सही हो तो इसी को दे दिया जाए।
हाँ, न्याय कर दिया जाए, वहाँ भी नहीं मिला न्याय,
हमने किसी भी अधिकारी से हर शिकायत पत्र में ये लिखा कि जो उचित हो, हमारी बात ना सुनी जाए, जो उचित हो वही न्याय कर दिया जाए, अगर
न्याय कर दिया।
न्याय कर दिया जाए।
वो सही हो तो उसको कर, उसको दे दिया जाए। हमने जितने भी हमने अपना अपना पत्र दिया है, एसपी साहब को दिया है, या सीओ साहब को दिया है, या तहसील यहाँ डीएम साहब को दिया, सबको किसी में ये नहीं लिखा कि हमारा ही सुनवाई हो।
सब कर दिया है, सब हम लोगों ने
दोनों पक्ष को देखे अगर वो सही है तो उसी के साथ न्याय कर दिया जाए। हम ये कभी नहीं कहते हमारे साथ। लेकिन जितने भी वहाँ के लोग हैं मानिंद लोग, उन्होंने सब सब यही कहते हैं विधवा है, विधवा विधवा, जबकि हमारी मौसी विधवा, हमारा बड़ा इनका लड़का हमारा भाई जो है अभी एक्सपायर हो गया, इसी सब मैटर में आते जाते दौड़ते इतना डिस्टर्ब कर दी दो साल से आने जाने में।
बस विधवा है रो रही है, विधवा है रो रही है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।